Providence Stadium Guyana के ऊपर यह मैच है। स्टेडियम को नेशनल स्टेडियम भी कहते हैं। तो आप देखें, बड़ा एक खूबसूरत है मैदान और बहुत ही प्यारा स्टेडियम है। तो यहाँ पर आप देखो, लास्ट ईयर जो टी ट्वेंटी के मैचेस हुए थे, या आपके लिए लास्ट यहाँ पे जो टी ट्वेंटी का मैच हुआ था वो लास्ट ईयर हुआ था एक अक्टूबर 2022 को। यहाँ पर फाइनल खेला गया था सीपीएल का, किसके बीच में? बारबाडोस रॉयल्स बनाम जमैका थलावास। इसके अंदर जमैका थलावास जीत दर्ज करती है। और यहाँ पर जो मैचेस हुए थे ना लास्ट ईयर सीपीएल के अंदर 10 मैचेस हुए थे और हाई स्कोरिंग गेम्स हुए थे। मैं अभी आपको स्कोरिंग पैटर्न समझाऊंगा, इससे आपको आइडिया लग जाएगा। तो आप देखें, ये जो पिच रहती है बैटर फ्रेंडली रहती है और स्पिनर्स को भी यहाँ पे हेल्प मिलती है। और कब मिलती है वो भी आपको मैं बताऊंगा, टेंशन वाली बात ही नहीं है। आप देखें स्कोरिंग पैटर्न, जो लास्ट मैच यहाँ पे खेला गया था सीपीएल 2022 का फाइनल था, जिसके अंदर जमैका थलावास ट्रॉफी उठाती है। तो उसमें देखो क्या हुआ, बारबाडोस पहले बैटिंग करने आती है, एक सौ बासठ बनाती है, मतलब एक सौ बासठ का टारगेट देती है सात विकेट गवा के। वहीं यहाँ पे जवाब के अंदर जमैका थलावास 16.1 ओवर्स के अंदर टारगेट चेस कर जाती है, मतलब करीबन 23 बॉल बच गई थी, 23 बॉल्स, और टारगेट चेस हो गया 162 का। उससे पहले 226 बनाया था चार विकेट गवा के, ये भी जमैका थलावास ने बनाया था। फिर जो टीम चेस करने आती है 189 पे आठ विकेट गवा देती है। उससे पहले 148 बना आठ विकेट गवा के, टीम चेस नहीं कर पाई, 115 पे सिमट गई। 195 बना पांच विकेट गवा के, जो टीम चेस करने आती है 108 पे 10 विकेट गवा देती है, टारगेट चेस नहीं कर पाती है। बड़ा स्कोर था, प्रेशर आ गया चेस करते 195 का स्कोर। उससे पहले 125 बना दस विकेट गवा के, टारगेट 15 ओवर के अंदर चेस हो गया। तो ये कहने का मतलब क्या है, जो टीम यहाँ पे 160 के आसपास पहुंच जाती है तो मैच इंटरेस्टिंग बनता है, जो टीम 120 130 करती है वो इजीली चेस हो जा रहे हैं यहाँ पे। तो आप देखें वेस्ट इंडीज इस वेन्यू के ऊपर पांच मैच खेल के तीन मैच जीती है, दो मैच हारी है। इंडिया पर एक मैच खेली थी 2019 के अंदर। और आपको एक फैक्ट कहूंगा मैं, बहुत बड़ा फैक्ट है ये। इंडिया यहाँ पर जब लास्ट टाइम खेली थी उस स्क्वाड को अपन देखते हैं और स्क्वाड को देखते हैं जो लास्ट टाइम यहाँ पर इंडिया खेली थी ना 2019 के टाइम पे, जो इंडिया की प्लेइंग इलेवन थी उसका एक भी प्लेयर इस मैच में नहीं खेलेगा। जो उस टाइम पे इंडिया की प्लेइंग इलेवन थी उसके हिसाब से, के एल राहुल थे उस टाइम पे, अलग अलग क्रिकेटर्स थे। तो आप देखें बैटिंग फर्स्ट यहाँ पर लास्ट ईयर जो सीपीएल के 10 मैच हुए थे उसमें बैटिंग फर्स्ट करते हुए सात मैच जीते गए थे, तीन चेस करते हुए जीते गए थे। तो बैटिंग फर्स्ट को एडवांटेज मिलेगी और आप देखोगे कोई भी कैप्टन टॉस जीतेगा और पहले बल्लेबाजी का फैसला करेगा। बस हार्दिक पांड्या अलग ही करते हैं, उनका मैं क्या ही कहूँ। वेस्ट इंडीज़ की बात करते हैं, होम ग्राउंड है और इस वेन्यू के ऊपर प्रति ओवर साढ़े आठ के आसपास रन बनते हैं। बेटर वेन्यूज कंपेयर टू जो अपन देख रहे थे अभी हाल के अंदर जहाँ पे पहला टी ट्वेंटी आया हुआ था। अब देखें इस वेन्यू के ऊपर जो लास्ट मैच हुआ था सीपीएल का फाइनल का, उस गेम में चार विकेट पेसर का था, चार विकेट वहां पे स्पिनर्स का था। और जो इंडिया यहाँ पर एकमात्र जीतती थी ना लास्ट मैच, एक ही मैच खेला है, उसमें ऋषभ पंत की कमाल की पारी थी। मेरे को अभी भी याद है वो विराट ने उनका अच्छा साथ दिया था, वो दोनों ने मैच जीता था।
अब देखें लास्ट चार मैचेस में यहाँ पे क्या हुआ है। मैंने चार मैचेस क्यों चूज करे, क्योंकि यहाँ पे जो लास्ट चार मैचेस इस वेन्यू के ऊपर हुए थे वो सीपीएल के प्लेऑफ के मैचेस थे। 27 विकेट्स निकाला था पेसर्स ने, पहली बारी में 15, दूसरी बारी के अंदर 12। राइट आर्म पेसर्स के 21 विकेट थे, लेफ्ट आर्म पेसर्स के यहाँ पर 6 विकेट था जो लास्ट चार मैचेस खेले गए थे। स्पिनर्स की बात करते हैं तो आप देखें 27 विकेट्स हैं, पहली बारी में 9, दूसरी बारी के अंदर 18। तो सेकंड इनिंग्स में क्लियरली दिख रहा है कि स्पिनर्स गेम में आ रहा है। कैसे कह सकता हूं मैं, आप खुद देखो, पहली बारी में 9 है पर दूसरी बारी में उसके दुगना है। 9 का दुगना क्या होता है, 18। तो सेकंड इनिंग्स में स्पिनर्स ने आप पे पकड़ बहुत अच्छी बनाई है। ऑफ स्पिनर्स का 10 विकेट है, लेग स्पिनर्स का 3 और लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स स्पिनर्स का 14 विकेट है। अब आपको मैं थोड़ी और टैक्टिकल डेटा दिखाता हूँ, टैक्टिकल नहीं कहेंगे इसको, प्रैक्टिकल नॉलेज कहेंगे। या आप देखो लास्ट ईयर जब यहाँ पे सीपीएल के मैचेस हो रहे थे तभी अपना साइमन डल थे, बहुत अच्छे कमेंटेटर न्यूजीलैंड से आते हैं, ये पिच के बारे में बता रहे थे। आप खुद देखो पिच ना बहुत बढ़िया थी लास्ट टाइम बैटिंग करने के लिए, बट इस सीरीज में देखते हैं ये एक नई सीरीज है, एक साल बाद यहाँ पे मैच हो रहा है, तो पिच के अंदर जमीन आसमान का फर्क आ सकता है। इसलिए मैं आपसे कह रहा हूँ टेलीग्राम पे जुड़ जाना, जो फाइनल Pitch Report होती है मैं वहां पे देता हूँ। ये आप देखें ऐसी पिच थी लास्ट टाइम जब यहाँ पे मैचेस हुए थे, एकदम मक्खन पिच लग रही थी। आप खुद ही देखो ज्यादा क्रैक्स नहीं है, पिच के ऊपर चमक एक शीन है। रात के टाइम पे जब मैचेस हो रहे थे तब का व्यू है ये। ये देखो आप, यहाँ की पिचेस ऐसी दिखती है गयाना की Providence Stadium की। अब देखें जो स्पिनर्स यहाँ पे विकेटों पे टारगेट करने की कोशिश करते हैं, देखो आप चौथे स्टंप से लेके विकेट टू विकेट जो डालते हैं उनको यहाँ पे हेल्प मिलती है स्पिनर्स को और गुड लेंथ वाले को। ये चीज़ आपको ध्यान देनी है। जब यहाँ पे सीपीएल का एक मैच खेला गया था ये तब मैंने निकाल के रखा था। और ये आप देखें ये जो अपने यहाँ बिशप जी हैं ये बता रहे हैं कि ये जो आउटफील्ड है ना ये सबसे फास्टेस्ट आउटफील्ड है पूरे कैरिबियन कंट्रीज के अंदर अपन कंपैरिजन करते हैं तो सबसे फास्टेस्ट आउटफील्ड उन्होंने बताया था। मैंने इसका स्क्रीनशॉट भी निकाल के रखा था, मेरे को पता था फ्यूचर में काम आएगा। तो आप देखें ये बता रहे थे आउटफील्ड के बारे में, this is the fastest outfield in the Caribbean country. Ball बहुत तेजी से यहाँ पे ट्रेवल करती है, ये चीज़ आपको ध्यान देनी है। और ये देखें, और ये साढ़े दस बजे मैच है, ड्यू फैक्टर वगैरह कुछ नहीं आएगा, याद रखना। आप सोचने लग जाओ ड्यू फैक्टर आएगा, भाई मैच सुबह के साढ़े दस बजे क्या ड्यू फैक्टर आएगा। स्क्वायर बाउंड्री पैंसठ मीटर थी लास्ट टाइम और स्क्वायर बाउंड्री सिक्सटी फोर, वही सामने की बाउंड्री तिहत्तर मीटर थी जब यहाँ पे टी ट्वेंटी के मैचेस हुए थे सीपीएल के दौरान। ये स्टेडियम का व्यू आप देखें, ऐसा स्टेडियम दिखता है, बहुत ही प्यारा स्टेडियम दिखता है। आप देखें पास ही के अंदर यहाँ पे आपको ऐसा कैरिबियन कंट्रीज में क्या होता है पता है आपको, स्टेडियम जहाँ पर होता है उसके जस्ट बगल में आपको नदी, समुद्र सब कुछ दिखेगा, जो मतलब एक स्टेडियम को पिक्चर्स बनाता है, खूबसूरत बनाता है। या आप देखें स्टेडियम का व्यू, यह भाई साहब special pitch report from Providence Stadium, it is also called National Stadium Guyana. कैसी लगी मेरे को कमेंट करके बताना। And this is the special pitch report from Stats Guruji.